आप सब मेरा नाम है मोहिद और आप देख रहे हैं हमारा चैनल हल्क जिप सो आज हम बात करेंगे exercise के उपर जैसे कि अपने मेरा पिछला वीडियो देखे होगा जिसमें मैंने सारा कुछ आपको बताया था about the gaining stack of muscle stack और आज हम बात करेंगे हमारी exercise के उपर सो आज एक muscle लेंगे जिसका नाम है trapezius muscle वैसे तो आपको कही हों को पता ही होगा trapezius muscle जिनको नहीं पता उनके लिए मैं बता देता हूं trapezius muscle जिपको आप collar bone collar भी कहते हैं collar muscle this यह collar muscle ठीक है इसके लिए train करने के लिए कौन-कौन सी exercise जो effective है और उसका सही वे क्या है जो आपको पूरा उसका benefit मिल पाए तो आज वह हम आपको discuss करेंगे तो वह को बताएंगे कि कैसे करनी है जिसके तीन-चार सेटें डिफरेंट डिफरेंट और इसको आप हफते में दो बार या तीन बार भी लगा सकते हैं तो आज हम मेरे पास साथ है मिस्टर जितिंदर सैनी आपको जो demonstrate करके दिखाएंगे और मैं आपको सारा बताऊंगा कि कैसे आ आपका shoulder रहे shoulder से हलका सा बाहर को पखड़ेंगे थोड़ा सा बाहर के अब भार को घ्रैब करेंगे चलिए रोड को थोड़ा सा बाहर से फोड़ा से yourself बस यहां से आप पकड़के इसको सीधा उठाएंगे तो आप क्या करेंगे statement को हलका सा पीचह रखेंगे आप और उपर उठाएंगे इसको ऊपर उठाएंगे रोकेंगे हलका सा बिलकुल सीधा उपर उठाएंगे दो एक सेंड और नीचे यहां पर अब आप यहां पर देखेंगे तो कौन सा मसल जल रहा है आपका that is your trapezius Muscles यह कॉल यहां पर आपके focus आरहा है तो इस इस यूर बार्बल श्रक्स अब यह हैं हमारी पहली exercise श्रक्स फ्रंट बार्बल श्रक्स हमारी उस्टम की दूसरी exercise है बारबल बैक्से पकड़के आप लिखेंगे बैक श्रक्स चलिए लगा के दिखाईए सेम वैसे ही आप शूल्डर विट से आप किसको यहां से ग्रैब करेंगे बार को दोनों हाथों से सीधे रखके आप किसको उठाएंगे और पोजिशन वही रहेगी ऊपर बिल्कुल रोकेंगे एक सेकंड के लिए hold नीचे बिल्कुल धीरे रिलीज करें तो यहां पर भी आप देखेंगे आपका रिएर जो है मुस्ल मुसल हो रहा है ट्रपीजीस का जब आप आगे से कर रहे ते तो आपका फ्रन्ट मसलते हाँ अब आपका लेमस्लत त्रेन हो रहा भार वे this is the moment कि जो थर्ड एक्सरसाइज है ट्रपीजिस मुझे वो है डंबल चलक्स इसके लिए आपको दो डंबल ग्रैप करने पढ़ेंगे आप अकॉर्डिंग तो अपनी स्ट्रेंथ जो भी आप डंबल उठा सकते हैं वोल में बहुत ज्यादा हैवी ना लें ताकि आप मुवमेंट पर फोकस कर पाएं चली लगा के दिखाएए अब यहां पर दो डंबल ग्रैप करेंगे और सेम पोजीशन में हम इसको लिफ्ट करेंग देस यह देखिए साइड पर रखें डंबल को और ऊपर एक सेकंड के लिए होल लेंगे वोल डट एट एंड स्लोली रिलेज़ इस तो यहां पर यह है हमारी थर्ड एक्सराइज ऑफ यह ट्रपीजिस मुसल दैट इस डंबल श्रक्स पीजिस की जो अगली एक्सराइज वो है आप प्रैट रोस फिद बार आप वहां पर भी लगा सकते हैं मशीन पर आप यहां पर भी लगा सकते हैं चलो यहां पर भी आप क्लोज ग्रिप लेनी है शोल्टर से थोड़ी अंदर ऐसे आप बार को होल्ड करेंगे और इसको आप उठा पाएंगे बहुत हैबी जाने की जुरूत नहीं है ओके इस मसल की लास्ट एक्सराइज है जो है रोप श्रक्स यहां पर आप इसके साथ मशीन के साथ एक रोप अटैच करेंगे और उसके बाद आप इसको परफॉर्म करें कैसे करेंगा दखाईए देखें से अब यहां पर क्या करेंगे है इसको लिफ्ट करेंगे आप और पिछे शोल्डर रोटेट करेंगे लिफ्टेट एंद रोटेय यूर शोल्डर येश तो इस इस योर टरपीज्यस मसल मश्रग के श्रक्स ऑण रोप trapezius की जो last access है वो है upright ruse इस के लिए आपको machine आपके बसा ऐसी होगी जो कि आपकी cross cable के use होती तो यहाँ पे आप एक bar लेंगे straight bar यहाँ पे अब आप सिसको grip करओं यहाँ पे आप इसको दो यहाँ पे ऐसे आप grip करेंगे close ठीक है यहां पर इतनी डिस्टेंस से आप लेके सिधा खड़े होगे और अप्राइड रो करेंगे यहां पर एट फॉर वान सेक्ट एंड स्लोली रिलीस तो यहां पर भी आपका ट्रपीजियस मुसल ट्रेन होगा यह दस इस यह मुसल तो यह इसकी पोजीशन रहेगी स्लोली रिलीस करेंगे और यहां पर उपर पूर उठाके जहां पर फोल्ड करेंगे इसको आप वीक में टू या थ्री बार भी लगा सकते हैं इसको आप जितने भी इसके हमने एक्सराइज दिखाई आपको उसके आप टू तो थ्री सेट्स पर फॉर्म करेंगे 10-12 रेपिटिशन और वेट आप मोडरेट रखेंगे बहुत हैवी नहीं लेंगे ताकि आपको पुरा मसल स्क्वीज हो सके और जितना भी वेट है आप अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग लीजिएगा so thank you for watching our channel please like subscribe and share it thank you